हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ छोटे छोटे दान। अगर आप अपने पास से 11 थर्सडे तक करते हैं तो आपको आपके करियर में ग्रोथ मिलेगी, घर में शांति मिलना स्टार्ट हो जाएगी, बिजनेस में आपके ग्रोथ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपसी झगड़े हैं तो वो सुलटने स्टार्ट हो जाएंगे। यानी कि जो बृहस्पतिवार होता है, यानी कि गुरु ग्रह जो होता है या गुरुवार का जो दिन होता है, वो सबसे श्रेष्ठ माना जाता है दान के लिए। कहते हैं इस दिन अगर आप दान करते हैं तो सीधे देवगुरु को लगता है। और आप जानते हैं, आप जितने भी नौ प्लैनेट्स हैं, नौ प्लैनेट्स में सबसे ज़्यादा जो स्ट्रॉन्गेस्ट प्लैनेट होता है वो है जुपिटर। और अगर आपको ग्रोथ चाहिए, आपको किसी भी चीज़ में ग्रोथ चाहिए, तो जुपिटर का आपकी कुंडली में स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोगों की कुंडली में जो जुपिटर जो है कमज़ोर होता है, यानी कि जो गुरु ग्रह है वो कमज़ोर होता है, उस वजह से उन्हें काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। जैसे कि हम मैं बात करूं, उनको मान सम्मान नहीं मिलता, उनको जॉब नहीं मिलती, शादी में दिक्कतें आती हैं, बहुत सी ऐसी प्रॉब्लम्स उनको फेस करनी पड़ती है। बट अगर उनके कुंडली में कुंडली में जुपिटर जो है स्ट्रांग हो जाता है तो वहाँ उनको मान सम्मान मिलना स्टार्ट हो जाता है, नेम फेम प्रॉस्पेरिटी ये सब कुछ मिलना स्टार्ट हो जाता है। तो ये था छोटी सी चीज़ें जो मैं आपको बताने वाली हूँ। आज आप लोग मेरे वीडियो में ज़रूर एंड तक बने रहिएगा। बहुत सिंपल ऐसे कुछ दान है जो आपके पास से कुछ नहीं जाएगा, आपके लिए वो थोड़ा सा होगा, बट आपके लिए वो आप थोड़ा सा देने के बाद आपको जो ग्रोथ मिलना स्टार्ट हो जाएगी ना, वो बहुत ही अच्छी होगी। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहेगा। बट उससे पहले ये तो जान लीजिए मैं कौन, मैं शालिनी गुप्ता, वास्तु कंसल्टेंट। नमस्ते आप सबको मेरा। आशा करती हूँ आप लोग घर में सब सही होंगे, मजे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। मेरी ब्लेसिंग्स आपके साथ है, आप यूँ हंसते रहें और मुस्कुराते रहें। दोस्तों आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों एक चीज़ और आपको बताना चाहती हूँ, मेरा न्यू चैनल लॉन्च हो चुका है सिक्सटीन्थ मई को, तो उसको भी उतना ही प्यार दीजिए जितना इसको दे रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर ना बहुत से लोग हैं अपनी बहुत सी प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, वो उपाय नहीं कर सकते, रेमेडीज़ नहीं कर सकते। बहुत से लोग हैं जैसे छोटे बच्चे हैं, अगर हम बात करेंगे घर में बड़े लोग होते हैं, एजड होते हैं, वो नहीं कर पाते कोई उपाय, या इंग्लिश के SWITCHWORDS चैंट नहीं करते, सिर्फ उनको सुनना है और अपना सोचना है और उनकी विश पूरी हो जाएगी। तो उस चैनल पे मैं वेट लॉस से रिलेटेड, हेयर फॉल से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड, करियर ग्रोथ से रिलेटेड, मनी से रिलेटेड बहुत सारे मंत्रास लेकर आने वाले हूँ। तो उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए बात करते हैं आज हम गुरुवार यानी कि थर्सडे के दिन ऐसे ऐसे कौन से कौन से दान करें जिससे आपकी काफ़ी सारी इच्छाएं पूरी हो जाएं।
तो पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, देखिए आप इस ये जो दान है आप मंदिर में जाके दान कर सकते हैं या फिर आपके घर में कोई मेड वगैरह आती है उसको भी दान दे देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। ज़रूरी नहीं है आपको कि पंडितों को ही दान करना है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना। तो पहला जो दान है वो पहला जो दान करेंगे आप वो पीले कपड़े का दान। अगर पीला कपड़ा, जैसे आप आ, पीला जो ओढ़नी होती है या किसी भी तरीके का पीला कैसा भी कपड़ा अगर आप दान करते हैं थर्सडे के इस दिन ग्यारह थर्सडे लगातार, तो आपके घर में शांति बनना स्टार्ट हो जाएगी। देखिए घर में ना स्ट्रेस का माहौल जब होता है ना तो घर में घुसने का भी मन नहीं करता। तो अगर आपके घर में ऐसा है, स्ट्रेस का माहौल रहता है, डिप्रेशन रहता है, हेल्थ इश्यूज रहते हैं, तो आप 11 थर्सडे तक लगातार आप ये कपड़ा दे, दान देना स्टार्ट कर दो, पीले कपड़ा। आप एक चीज़ नोट करेंगे कि जैसे जैसे आप दान देना स्टार्ट करेंगे ना, फर्स्ट थर्सडे गया, सेकंड थर्सडे गया, इसी में आपको रिलीफ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। चलते हैं दूसरे दान की तरफ। अगर आपकी शादी में अड़चने आ रही हैं, ऑब्स्टिकल्स बहुत ज़्यादा आ रही हैं, ठीक है, तो सिंपल है, आपको हल्दी की गांठें, हल्दी की सूखी गांठें आप दान देना स्टार्ट कर दीजिए, नहीं तो हल्दी का पाउडर दान देना स्टार्ट कर दीजिए। एक हल्दी का पाउच लीजिए, उसे आपको उठाकर अपने किसी भी मेड को हर थर्सडे दे देनी है, किसी को भी दान दे दीजिए। देखिए कोई भी ले लेगा, नया खरीद के लाइएगा, अपने घर से मत दीजिएगा। नया खरीदिए एक पैकेट और उसके बाद दे दीजिए। आप इकट्ठे ग्यारह पैकेट खरीद लीजिए एक थर्सडे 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 देने के लिए। आप देखेंगे शादी में जितनी भी अड़चन है, दूसरा या तीसरा थर्सडे होते होते आपकी सारी अड़चनें खत्म हो जाएंगी। चलते हैं तीसरे उपाय की तरफ। गुरुवार के दिन अगर आप केले का दान करते हैं, यानी कि, कि उस दिन केले के पेड़ की पूजा भी की जाती है, अगर आप केले का दान करते हैं तो आपके बच्चे जो पढ़ाई कर रहे हैं, अगर मतलब पढ़ाई में थोड़े से ऐसे हैं, नहीं फोकस बना पाते, कंसंट्रेशन नहीं बना पाते, आपका कहना नहीं मानते, तो आपका कहना मानना स्टार्ट हो जाएगा, फोकस हो जाएगा, कंसंट्रेशन हो जाएगा। जो प्रोफेशनल एग्जाम्स की तैयारी वो कर रहे हैं वो ज़रूर करें और आप देखेंगे आप जो भी एग्जाम की तैयारी करें गवर्नमेंट एग्जाम की, तो आपको जल्दी से जल्दी वो गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी। चलते हैं चौथे उपाय की तरफ। जिन लोगों को नौकरी में दिक्कत आ रही है, नौकरी में ग्रोथ नहीं मिल रही है, जॉब ही नहीं मिल रही, आप लोगों को पीली मिठाई पहले थोड़ी सी विष्णु भगवान को चढ़ाकर आप उसको दान देना स्टार्ट कर दीजिए। थोड़ा सा भी घर मत लेकर आइएगा, थोड़ा सा भी बिल्कुल घर नहीं लेकर आना। ग्यारह थर्सडे तक करेंगे, पहले ही आपकी जॉब आपको लग जाएगी, या प्रमोशन रुका है तो रुक, प्रमोशन मिल जाएगा। जो नौकरी से रिलेटेड आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं ना, वो आपकी तुरंत की तुरंत खत्म हो जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट उपाय की तरफ। इस दिन अगर आप पीले रंग का कोई अन्न दान करते हैं, जैसे कि यानी कि पीली कलर की कोई भी दाल अगर आप दान करते हैं, तो आपकी किस्मत चमकना शुरू हो जाएगी। आप एक कटोरी बस दान कर दीजिए, कच्ची दाल उठा के एक कटोरी आप किसी को भी थर्सडे के थर्सडे देना शुरू कर दीजिए और आप देखेंगे आपकी किस्मत कैसे जल्दी से जल्दी चमक जाती है। चलते हैं आखिरी उपाय की तरफ, जो कि है धन के लिए। अगर आप लोग चाहते हैं आपके पास अथाह धन आए, खूब सारा पैसा आए। तो जल्दी से नोट कर लीजिए क्या दान करना है। आपको केवड़ा का इत्र या केसर, ये दोनों में से कोई भी चीज़ अगर आपको मिल जाती है, केसर तो देखो आराम से मिल जाता है, छोटी सी के, केसर की डिब्बी या फिर आप केवड़े का इत्र अगर विष्णु भगवान को दान दे देते हैं, यानी कि चढ़ा कर आ जाते हैं विष्णु भगवान के पास चढ़ाकर, उसके बाद आप किसी को उठा के दान दे देते हैं। ये चीज़ करनी है आपको, ध्यान से सुनेगा, विष्णु भगवान के पास रख कर थोड़ी देर वहाँ पर रखकर उनका आशीर्वाद प्राप्त कर कर आपको ले जाकर कहीं किसी को दान दे देना है। ये आपको करना है। धन देखिए कैसे आपके पास अता धन आएगा, करके देखिए, बहुत मैजिकल दान है ये, करके देखिए, उपाय ज़रूर कीजिए तभी तो रिजल्ट्स मिलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you friends.